Hello, hi guys, welcome to Vinayak Believers Classes. How are you all guys? Guys आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ साइकोलॉजी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस का सेट। साइकोलॉजी हमारे फर्स्ट पेपर के लिए भी ज़रूरी है और हमारे सब्जेक्ट पेपर के लिए भी इम्पोर्टेंट है ये। सो, आज हम करेंगे साइकोलॉजी के क्वेश्चन सॉल्व। आई होप आप सबकी प्रैक्टिस अच्छी चल रही होगी, आप सब प्रिपरेशन कर रहे होंगे। सो, अपना हार्डवर्क जारी रखिएगा और मेरे साथ बने रहिए, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपके लिए बहुत यूज़फुल रहने वाली है वीडियो। चलिए, वैसे ही क्वेश्चन नंबर 121 पर ध्यान मत दीजिएगा, हमारे लिए आज के सेट का ये फर्स्ट क्वेश्चन है। चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगता है? उत्तर बाल्यावस्था आपको पता है हमारे छः से बारह वर्ष तक होती है बाल्यावस्था, जिसमें छः से नौ होती है पूर्व बाल्यावस्था और नौ से बारह होती है आपके उत्तर बाल्यावस्था। तो ये अवस्था जो होती है इसमें भौतिक जो वस्तुएं हैं हम बालक के आसपास जो भी चीज़ें जिसको वो समझ समझने लगता है वो कौन सी हैं? क्या वो खाली द्रव्यमान समझता है, द्रव्यमान और संख्या समझता है, संख्या समझता है, या फिर डी आ रहा है आपके द्रव्यमान, संख्या और क्षेत्र समझता है। सो, उत्तर बाल्यावस्था की अगर बात हो रही है तो हम जानते हैं कि उत्तर बाल्यावस्था में बालक को आपके द्रव्यमान, संख्या और क्षेत्र तीनों की तीनों के बारे में वो समझना शुरू कर देता है। तीनों में वो डिफरेंसेस समझने लग जाता है, क्योंकि 9 से 12 वर्ष की ये जो एज होती है उत्तर बाल्यावस्था के बीच में आती है। चलिए, तो answer number D is right. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, विकास का अर्थ क्या है? विकास का अर्थ क्या है? ए परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, अभिप्रेरणा के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला। सी आ रहा है आपके अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, या फिर डी आ रहा है आपके परिपक्वता एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की श्रृंखला। तो आपसे इसके अंदर विकास का अर्थ पूछा जा रहा है। सो विकास में आपके क्या आ जाता है स्टूडेंट्स? विकास आपका अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला की बात हो रही है। तो answer number C, option number C is right answer. So अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप जो परिवर्तन होते हैं वो आपके विकास के अंदर आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है, निम्न में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? सो, पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता की बात की जा रही है, छह से नौ वर्ष की अवस्था मानी जाती है, यह है पूर्व बाल्यावस्था।
तो आपके ए ऑप्शन में आ रहा है दल समूह में रहने की अवस्था। तो गाइज हम सब जानते हैं दल समूह में स्टूडेंट जो बच बाल्यावस्था होती है, पूर्व बाल्यावस्था में बच्चा ग्रुप्स में रहने लगता है, स्कूल जाने लगता है। अनुकरण करने की अवस्था, तो वो अनुकरण भी करके सीखता है, हमें पता है। सी प्रश्न करने की अवस्था, बच्चों में प्रश्न करने की अवस्था होती है। पूर्व बाल्यावस्था में बच्चे को हर चीज़ जानने की क्यूरियोसिटी होती है, तो वो बहुत सारे क्वेश्चंस भी करता है। एंड डी आपके आता है खेलने की अवस्था। तो हमें इन चारों में से बताना है कि कौन सी बाल्यावस्था की पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है। तो आप देखिए इसमें दल समूह में रहने की अवस्था भी आता है, अनुकरण भी करता है बच्चा, प्रश्न भी पूछता है, लेकिन खेलने की अवस्था तो खेलता है लेकिन ये एक विशेषता में नहीं आता। सो विशेषताओं में ए, बी और सी आता है, डी नहीं आता। सो आपकी विशेषता कौन सी नहीं होगी? राइट आंसर इज डी, खेलने की अवस्था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, खिलौने की, खिलौनों की आयु कहा जाता है। तो कौन सी एज को खिलौनों की आयु कहा जाता है? खिलौने किस एज में खेलते हैं बच्चे? शैशवावस्था में खेलते हैं? नहीं, क्योंकि उनको इतना नहीं पता होता टॉयज के बारे में। उत्तर बाल, पूर्व बाल्यावस्था, तो पूर्व बाल्यावस्था कौन सी हो गई आपको बताया अभी मैंने। और उसके अलावा आपके आता है उत्तर बाल्यावस्था और या फिर ये सभी। सो खिलौनों की आयु कौन सी होती है? जो पूर्व बाल्यावस्था होती है उसमें बच्चों को खिलौने खेलने का शौक होता है, खिलौनों से उनको प्यार होता है, वो अपने खिलौने किसी को नहीं देते। ये सब हर घर में बच्चे होते हैं, हमने ये सब बच्चों की एक्टिविटीज़ को नोटिस किया है, देखा भी है। So right answer is option number A, पूर्व बाल्यावस्था खिलौनों की आयु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? उपलब्धि अभिप्रेरक के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? उपलब्धि अभिप्रेरक की बात हो रही है यहाँ, जैसे अचीवमेंट जो हमारे मोटिवेटर के संबंध की बात की जा रही है, तो इसमें कौन कौन सी जो है कथन सही आ रहे हैं आपके? इसमें कथन आता है उपलब्धि अभिप्रेरक जीवित रहने के लिए आवश्यक है। यदि व्यक्तिगत क्षमताओं की संतुष्टि महत्वपूर्ण है तो उपलब्धि अभिप्रेरक को विकास प्रेरक कहा जा, जा सकता है। यदि व्यक्तियों के मध्य प्रतियोगिता पर बल है तो उपलब्धि अभिप्रेरक को सामाजिक अभिप्रेरक कहा जा सकता है या फिर उपरोक्त सभी। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपके बात हो रही है उपलब्धि अभिप्रेरक के संबंध, यानी उपलब्धि अभिप्रेरक से कौन-कौन सी चीज़ें रिलेट करती हैं यहाँ पर। चलिए, उपलब्धि अभिप्रेरक जीवन जी, जीवित रहने के लिए आवश्यक है, बिल्कुल आवश्यक है। और यदि व्यक्तिगत क्षमताओं की संतुष्टि महत्वपूर्ण है, अगर आपको व्यक्तिगत जो आपके क्षमताएं हैं उनकी, उनकी सेटिस्फेक्शन चाहिए तो आपको अभी उपलब्धि अभिप्रेरक को विकास प्रेरक भी कहा जा सकता है, क्योंकि ये आवश्यक है। यदि व्यक्तियों के मध्य प्रतियोगिता पर बल है, अगर दो व्यक्तियों के मध्य कंपटीशन हो रहा है तो उपलब्धि अभिप्रेरक को सामाजिक अभिप्रेरक कहा जाएगा, बिल्कुल कहा जाएगा, क्योंकि समाज में रहते हुए कॉम्पिटिशन्स होते हैं दो व्यक्तियों के बीच में। सो उपलब्धि के लिए तो ये सब चीज़ें जो है उपलब्धि अभिप्रेरक के संबंध में सही हैं। सो राइट आंसर आपका आ रहा है इसके अंदर डी, उपरोक्त सभी कथन उपलब्धि अभिप्रेरक के संबंध में सही हैं। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, क्वेश्चन नंबर सिक्स, विद्यार्थियों की विद्यार्थियों की अभिवृत्तियों में परिवर्तन के लिए निम्न में से किस विधि का प्रयोग अध्यापक को नहीं करना चाहिए? विद्यार्थियों की अभिवृत्तियों में परिवर्तन के लिए, तो अगर स्टूडेंट्स के जो अभिवृत्तियां हैं, उनके दृष्टिकोण हैं, उसमें अगर चेंजेस चाहिए तो कौन सी ऐस, कौन सा ऐसा मेथड है जो टीचर को यूज़ नहीं करना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए, दबाव से किसी बात या विचार के लिए राजी करना। ऑप्शन नंबर बी, किसी विचार को दोहराना अथवा दृढ़तापूर्वक व्यवहार। सी आ रहा है किसी प्रशंसनीय व्यक्ति के द्वारा समर्थन एवं स्वीकृति। डी आ रहा है संदेह के साथ साहचर्य स्थापित करना। सो, अगर हम विद्यार्थियों के अभिवृत्तियों में परिवर्तन करना चाहते हैं तो टीचर होने के नाते आपको कौन सी चीज़ जो है वो नहीं करनी चाहिए, कौन सी, कौन सा मेथड यूज़ नहीं करना चाहिए? तो हमें पता है कि अगर दबाव से किसी बात या विचार के लिए हम राजी करेंगे तो वो सही नहीं है विद्यार्थियों के लिए भी और टीचर के लिए भी। तो दबाव से आप किसी की भी अभिवृत्तियों में परिवर्तन नहीं ला सकते। सो कौन सा मेथड यूज़ नहीं करना चाहिए, किसी भी स्टूडेंट पर दबाव नहीं डालना चाहिए। तो आपका राइट आंसर आ जाता है आपके option number A is right. So option number A is right. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आपके, नेक्स्ट क्वेश्चन है पांच वर्ष का राजू अपनी खिड़की के बाहर तूफान को देखता है, बिजली चमकती है और कड़कने की आवाज आती है। राजू शोर सुनकर उछलता है, बार बार घटना होती है, फिर कुछ देर शांति के पश्चात बिजली कड़कती है। राजू बिजली की गर्जना सुनकर उछलता है। राजू का उछलना सीखने के किस सिद्धांत का उदाहरण है? सो स्टूडेंट्स, ये एक स्टेटमेंट दी गई है, एक एक्टिविटी बताई गई है एक बच्चे की कि वो ऐसा करता है, बिजली कड़कने पर उछलता है। तो हमें ये बताना है कि वो उछलना जो है वो सीखने के किस सिद्धांत का उदाहरण है। यानी कि एक बार वो उछला, दोबारा अगर वही चीज़ हुई तो उसने फिर वही एक्टिविटी की। सो आपको इसमें देखना है कि कौन सा, कौन सा है ये सीखने के सिद्धांत। चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत, क्रिया प्रसूत अनुबंधन, प्रयत्न एवं भूल, या फिर इनमें से कोई नहीं। सो स्टूडेंट सीखने का कौन सा सिद्धांत है? तो ये है आपका शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, क्योंकि शास्त्रीय अनुबंधन जो आपके अनुकूलन अनुक्रिया का सिद्धांत की बात हो रही है, जो आपके पावलोव ने दिया था, क्रिया प्रसूत अनुबंधन आपके स्किनर ने दिया था, प्रयत्न एवं भूल आपके थॉर्नडाइक ने दिया था। सो ये जो सीखने का सिद्धांत आ रहा है ये आपके आ रहा है शास्त्रीय अनुबंधन। Option number A is right.
चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। किसी उद्दीपन के निरंतर दिए जाने से व्यवहार में होने वाला अस्थायी परिवर्तन क्या कहलाता है? सॉरी, किसी उद्दीपन के निरंतर दिए जाने से व्यवहार में होने वाला अस्थायी परिवर्तन क्या कहलाता है? अगर कोई स्टिमुलस कॉन्टिन्यूसली दिया जा रहा है तो बिहेवियर में चेंजेस आते हैं, हमें पता है, तो वो चीज़ क्या कहलाती है? लेकिन वो परिवर्तन जो होता है वो अस्थायी होता है। तो वो किस अस्थायी परिवर्तन कब आता है? अभ्यस्तता से, अधिगम से, अस्थायी अधिगम या फिर अभिप्रेरणा। सो कोई भी चीज स्टिमुलस दिया जा रहा है और व्यवहार में परिवर्तन हो रहा है लेकिन वो अस्थायी परिवर्तन है, तो वो क्या है? अभ्यास की अभ्यस्तता के कारण होता है। क्योंकि अगर स्टिमुलस सामने है तो निरंतर देते हैं तो व्यवहार में चेंजेस होते हैं, लेकिन अगर वही चीज़ करना बंद कर दी जाए तो वो अभ्यास नहीं रहता, तो वो अस्थायी परिवर्तन के अंतर्गत आता है। सो अभ्यास, option number A is right. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न में से कौन सा कथन अभिप्रेरणा एक प्रक्रिया के संदर्भ में उपयुक्त नहीं है? मोटिवेशन एक प्रोसेस है, इसके लिए कौन सा जो स्टेटमेंट है वो उपयुक्त नहीं है? सो, चलते हैं ऑप्शन की तरफ। ऑप्शन नंबर ए, वह यह जो है व्यक्ति को लक्ष्य की ओर ले जाता है, यह व्यक्ति की शारीरिक आवश्यकताओं की संतुष्टि करता है। सी ऑप्शन आ रहा है यह मनोवैज्ञानिक आकांक्षा को प्राप्त करने में सहायता करता है, और डी आपके ऑप्शन आ रहा है यह व्यक्ति को अप्रिय स्थिति से दूर रखना। सो, आपके अभिप्रेरणा एक प्रोसेस की बात हो रही है और उपयुक्त जो स्टेटमेंट इसके लिए नहीं, जो इसको सूट नहीं कर रही स्टेटमेंट, वो कौन सी आ रही है आपके इसके अंदर? वो आ रही है आपके यह, यह व्यक्ति को अप्रिय स्थिति से दूर रखना। सो, ये स्टेटमेंट जो है प्रोसेस, मोटिवेशन के प्रोसेस के लिए उपयुक्त नहीं है। अगर आपको किसी मोटिवेशन का प्रोसेस चल रहा है या कुछ भी, तो अगर आप उसको मोटिवेट करना चाहते हैं तो जरूर आपको ज़रूरी नहीं है कि उसको उसकी जो अप्रिय चीज़ है उससे दूर रखोगे तभी वो मोटिवेट होगा या कुछ भी। सो, ऐसा नहीं है। सो, ये जो है स्टेटमेंट इसको सूट नहीं करता। तो option number D is right. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। सकारात्मक दंड का निम्न में से कौन सा उदाहरण है? सकारात्मक दंड की बात हो रही है, पॉजिटिव जो पनिशमेंट है उसकी बात हो रही है। तो उसका उदाहरण मित्रों के द्वारा उपहास, मित्रों के साथ समय बर्बाद करना, मीन मेख निकालना, बंद करना और उपरोक्त सभी। सो आपके इसमें आ जाएगा सकारात्मक दंड की बात हो रही है तो मित्रों के द्वारा उपहास जो है वो सकारात्मक दंड का एक एग्जाम्पल है।
सो, इसमें राइट आपका ऑप्शन आ रहा है ऑप्शन नंबर ए। स्टूडेंट, ये हमारे आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था। इसी तरह से मेरे साथ बने रहिए, मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मैं और भी मैंने आप प्रैक्टिस सेट डाले हैं, वो मेरे आप चैनल पर प्लेलिस्ट में जाकर आप चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं, अपनी प्रैक्टिस जारी रख सकते हैं। सो, चलिए, thank you, thank you so much, God bless you all, thank you very much.